Mindset एक ऐसी किताब है, जो कैरोल ड्वेक द्वारा किये गए शोध पर आधारित है. ये किताब अपने बारे में एक ऐसी धारणा की खोज करने के बारे में है, जो आपके व्यक्तित्व का निर्मान करती है. इस किताब में आठ अध्याय हैं जो आपको माइंड सेट के बारे में सब कुछ समझने में मदद करती है चाहे आप स्टूडेंट हो, माता-पिता हो, बिजनसमैन हो या एमपलॉई हो यह पुस्तक आपके माइंड सेट को पूरी तरह से चेंज कर देगी तो आईए, शुरुआत करते हैं इस शांदार बुक की लेकिन उससे पहले, आप लोगों ने अगर अभी तक हमारे चैनल ओंडियो बुक की गंगा को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको ऐसी शांदार बहतरीन वीडियो मिलती रहती है एक लाइक के साथ शुरू करते हैं वीडियो को मानसिक्ता लेखक ने बच्चों के साथ किये गए एक अध्यान के बारे में बात की जिसमें उन्होंने यह समझने की कोशिश की कि लोग असफलता से कैसे निपटते हैं बच्चों को पहेलिया दी गई चो धीरे धीरे कठिन होती गई कठिनाई के स्तर बढ़ने के साथ कुछ बच्चों ने हार मान ली जबकि कुछ ने चुनोती पूर्ण समस्याओं को हल करने के विचार का आनंद लिया लोगों के विचार, कार्य और चुनोतियों के प्रति-प्रतिक्रिया अलग-अलग होती है विशेश अग्यों का मानना है कि यह शारीरिक पहलूओं, उम्र या मनोवैज्ञानिक कारकों जैसे अनुभव, सीखने के तरीके या लोगों की प्रिष्ठ भूमी के कारण होता है हलांकि आज अधिकांश विशेश अग्य इस बात पर सहमत हैं कि यह दोनों का एक संयोजन है लेखक के शोध से पता चलता है कि आप अपने लिए जो द्रिष्टिकोन अपनाते हैं वह आपके जीवन जीने के तरीके को गहराई से प्रभावित करता है विश्वास प्रणाली दो प्रकार की होती है पहला स्थिर मानसिक्ता जहां व्यक्ति को लगता है कि उसके गुण पत्थर पर उकेरे गए हैं जिससे व्यक्ति को अपनी योग्यता साबित करने की निरंतर आवश्यक्ता होती है ऐसे व्यक्ति के लिए असफलता उसकी कमियों को उजागर करती है और इसलिए प्रयास तभी माएने रखता है जब सफलता की 100% संभावना हो दूसरा विकास की मानसिक्ता जहां व्यक्ति का मानना है कि उसके गुणों को प्रयासों के माध्यम से विकसित किया जा सकता है मुहम्मद अली के पास मुक्केबास जैसी शारीरिक बनावट या ताकत नहीं थी एक मुखाबले में मुहम्मद अली को सन्नी लिस्टन से भिड़ना था जो अपने आकार, ताकत और शक्ती के मामले में स्वाभाविक था लेकिन अली तेज था और उसकी प्रतिभा उसके दिमाग में थी अली ने बताया कि कैसे उसने लिस्टन की लड़ाई शैली का अध्यर्यन किया और रिंग के बाहर लिस्टन किस तरह का व्यक्ती था अली के शब्दों में लिस्टन को यह मानना पड़ा कि मैं पागल था वह मेरे मुह के अलावा कुछ भी नहीं देख सकता था और मैं चाहता था कि वह सिर्फ यहीं देखे लिस्टन अली से मुकाबला हार गया खेल की दुनिया में अभ्यास और सुधार के बीच एक मजबूत संबंध है फिर भी लोकप्रिय धारणा यह है कि खेलों में सफलता के लिए प्राकृतिक प्रतिभाही सब कुछ है विंबल्डन 2000 में पीट सैंपरास का सामना पैट राफ्टर से फाइनल में हुआ यहां जीत से उन्हें अपना रिकॉर्ड 13 वा ग्रैंड स्लैम जीतने का मौका मिलेगा सैंपरास एक सेट से पीछे थे और दूसरे सेट के टाइब रेकर में 4 से एक से पीछे थे उन्होंने अपना 13 वा खिताब जीता बाद में सैंपरास को उद्रत किया गया जब आप बदलाव पर बैठे होते हैं तो आप पिछले मैचों के बारे में सोचते हैं कि आप पहला सेट हार गए थे वापस आए और अगले 3 जीते आप अपने पिछले अनुभवों पर विचार करते हैं इससे बाहर निकलने में सक्षम होते हैं सैंप्रास ने जो दिखाया वह एक विकास मान सिक्ता थी जहां उन्होंने वह एक ऐसे संदर्भ की तलाश में था जो उसे आगे ले जा सके जॉन मैकेनरो एक प्रतिभाशाली टेनिस खिलाडी थे जो चार साल तक नमबर एक खिलाडी रहे लेकिन वे हार गए, मैच हार गए, क्योंकि उन्हें बुखार था, उन्होंने मैच के बहुत करीब खाना खाया या उन्हें बहुत ठंड लग रही थी मैकेनरो 1984 के फ्रेंच ओपन फाइनल में दो से आगे होने के बाद इवान लेंडी से हार गए क्योंकि एनबीसी का एक कैमरा मैन भाग गया था, हेडसेट बंद किया और कोर्ट के एक तरफ से आवाज आने लगी निश्चित मानसिक्ता के भीतर महान प्रतिभा का निर्माण हुआ विकास की मानसिक्ता वाले खिलाडी अपना सर्वश्रेष्ट प्रदर्शन करने में सफलता पाते हैं और असफलताओं को चेतावनी के रूप में देखते हैं निश्चित मानसिक्ता में बाधाएं आपको असफलता का लेबल देती हैं विकास मानसिक्ता में खिलाडी उन प्रक्रियाओं की पहचान करते हैं जो सफलता की ओर ले जाएं, प्रशिक्षण और संदेह के क्षणों में उन पर नज़र डालें. विकास की मानसिक्ता चरित्र का निर्मान करती है और एक चैंपियन का दिमाग जो खेल में सफलता को परि काहरण के रूप में प्रस्तुत किया है इसके विपरीत लाइकोका अलबर्ट डनलप केनेथ ले और जेफ स्किलिंग प्रतिभाशाली लेकिन निश्चित मानसिक्ता वाले व्यवसाइक नेताओं के रूप में हैं विकास की सोच रखने वाले नेता अपनी कमपनियों को अपन इसकी संस्कृती में घुस गया था वर्चस्व दिखाने का तरीका था आपसी लड़ाई लू गेस्टनर उनीस सो तिरानवे में आई बी-एम में सी-ई-ओ के रूप में शामिल हुए लू ने कमपनी में एक स्पष्ट संचार चैनल बनाया और पदानुक्रम को कम करके और प्रबंधन समितियों को भंग करके अभिजात्यवाद पर हमला किया उन्होंने व्यक्तिगत इकाई के प्रदर्शन के बजाए आई-बी-एम के समग्र प्रदर्शन को पुरस्कृत करने के लिए प्रोचसाहन संरचना को बदल दिया उन्होंने निश्पादन और आई-बी आई-बी-एम के स्टॉक में कुछ भी नहीं था क्योंकि उन्होंने गेस्टनर ने कुछ भी नहीं किया था उन्होंने आगे बढ़ना जारी रखा और मार्च 2002 में आई-बी-एम के स्टॉक में 800 प्रतिशत की व्रिद्धि हुई और आई-बी-एम आई-टी सेवाओं लेखित उपाख्यानों से पता चलता है कि स्किलिंग ने अपने सहकर्मियों को डराने के लिए अपनी प्रतिभा का इस्तिमाल किया। उनका मानना था कि जो कोई भी उनसे असहमत है वह उनके जितना होशियार नहीं है। अंततह डूब गया। गुरुप्थिंग संगठनों के भीतर एक निश्चित मानसिकता का धांचा है। गुरुप्थिंग 27 वियों सदी के दशक में एरविंग जैनिस द्वारा गढ़ा गया। तब होता है जब समूह में हर कोई एक जैसा सोचना शुरू कर देता है। और क प्रतिभाशाली है और इसलिए श्रेष्ट है। रिष्टे प्यार में मानसिकता लगभग हर कोई प्यार में पढ़ा है और चोटिल हुआ है। विकास मानसिकता वाले लोगों के लिए यह माफ करने और बहुत चोटिल होने के बावजूद आगे बढ़ने के बारे में है। स्थिर मानसिक्ता वाले लोगों के लिए यह न्याय किये जाने और अस्विकार किये जाने और इसलिए बदला लेने की तीवर इच्छा के बारे में है। कोई माप नहीं होता हालांकि रिष्टों में अविश्वसनीय रूप से अच्छे लोग चाहे जन्मजात हों या प्रयासों से विकसित हों वे लोग हैं जिन्हें आप कूल या आकर्शक के रूप में देखते हैं अब तक पुस्तक में मानसिक्ता संदर्भ का एक व्यक्तिगत धांचा था रिष्टों की दुनिया में तीन फ्रेम हैं आप आपका साथी और खुद रिष्टा इन तीनों फ्रेम में से प्रत्येक में निश्चित और विकास मानसिक्ता के रूप हो सकते हैं विकास मानसिक्ता में विश्वास यह है कि सभी तीन फ्रेम विकसित और विकसि संबंध निश्चित होते हैं रिष्टे में समस्याएं किसी एक साथी के चरित्र दोश के कारण होती हैं अपनी योग्यता साबित करने की आवश्यक्ता रिष्टे का हिस्सा है और इसलिए एक दूसरे से बहतर होने की प्रतिस्पर्धा होती है माता-पिता, शिक्षक और कोच कोई भी माता-पिता अपने बच्चे को जानबूज कर कम तर आखने का फैसला करके दिन की शुरुवात नहीं करता लेकिन माता-पिता द्वारा भेजे गए कुछ संदेश बच्चे को एक निष्चित मानसिक्ता संदेश के रूप में मिलते हैं माता-पिता सफलता और असफलता दोनों संदेश भेजते हैं तुम बहुत होश्यार हो, जैसे सफलता, संदेश अच्छे से ज्यादा नुकसान करते हैं। वे बच्चे की प्रेरणा मैं सबसे अच्छा हूँ और प्रदर्शन ये मुश्किल लगता है। मैं असफल हो सकता हूँ और मैं असफल नहीं होना चाहता को नुकसान पहुचाते हैं। सफलता के संदेशों में प्रतिभाकी नहीं, बलकि प्रयास की प्रशंसा होनी चाहिए। असफलता के संदेश जैसे, तो क्या हुआ अगर तुम असफल हो गए, तुम सर्वश्रेष्ट हो। बच्चे को असफलता से बचाते हैं और एक निश्चित मानसिक्ता बनाते हैं कि सुधार की कोई आवश्यक्ता नहीं है। इसके बजाए, असफलता का संदेश रचनात्मक आलोचना होना चाहिए। विकास की मानसिक्ता वाले माता-पिता अपने बच्चों को केवल सकारात्मक संदेशों से लाड़ प्यार नहीं करते। इसके बजाए, वे उच्च मानकों में विश्वास करते हैं और बच्चों को उन तक पहुँचने के लिए रोड मैप बनाने में भी मदद करते हैं। शिक्षकों की भूमिका माता-पिता के समान ही होती है। अंतर यह है कि वे एक समय में दस से बीस बच्चों का प्रबंधन करते हैं। महान शिक्षक अपने छात्रों पर विश्वास करते हैं और सीखने की प्रक्रिया में उनकी मदद करते हैं। एक विकास मानसिक्टा वाल शिक्षक कहता है मैं तुम्हें सिखाने जा रहा हूँ। ताकि सीखने के अंतराल की पहचान की जा सके और उन्हें उन अंतरों को पाटने में मदद करें। इसी तरह निश्चित मानसिक्ता वाले कोच मानते हैं कि वे अपनी टीम के जितने ही अच्छे हैं जीत का रिकॉर्ड उनका पवित्र प्याला एक गलती मुक्त खेल है लेखक बॉबी नाइट जो डर के मारे कोचिंग करते थे और एक टीम के सदस्य को दूसरे के खिलाफ खड़ा करते थे और जॉन वुडन जिन्होंने यूसी एलाए बास्किट बॉल को दस एनसी ए चैंपियनशिप में जीत दिलाई के उदाहरणों का उपयोग करते हुए निश्चित और विकास मानसिक्ता वाले कोचों की तुलना करते हैं वुडन ने विकास मानसिक्ता को लागू किया उनके शब्दों में आपको हर दिन थोड़ा बहतर बनने के लिए खुद को लगाना होगा समय की अवधि में हर दिन थोड़ा बहतर बनने के कार्य में खुद को लगाने से आप बहुत बहतर बनेंगे उन्होंने गलती रहित खेलों के लिए नहीं कहा बलकि पूर्ण प्रतिबधता वाले खेलों के लिए कहा बदलती मानसिक्ता, विकास की मानसिक्ता मूलतह परिवर्तन में विश्वास करने के बारे में है अवचेतन स्तर पर लोग अपने जीवन में क्या चल रहा है और उन्हें क्या करना चाहिए इसका एक चलता फिरता हिसाब रखते है मानसिक्ता इस चलते फिरते हिसाब को नियंतरित करने में मदद करती है स्थिर मानसिक्ता के मामले में ये सुरक्षा रेखाएं नकारात्मक होती है मैं असफल हूँ या मैं सर्वश्रेष्ट हूँ विकास में मानसिक्ता यह रेलिंग या आंतरिक एकालाप इस बारे में है कि मैं यहां से कैसे सुधार कर सकता हूँ या मैं क्या सीख सकता हूँ इस से? निश्चित मान सिक्ता से विकास की मान सिक्ता में परिवर्तन के लिए इस आंतरिक एकालाब को बदलने की आवश्यक्ता है. चर्चा को विकास ओन्मुख मानना आप भले ही कुछ भी काम क्यों ना कर ले या आप कहीं पर भी रहे आप उस वातावरण में घुल मिल नहीं सकते जब तक आपका माइंड सेट नहीं होगा माइंड सेट हर जगह वर्क करता है चाहे वह किसी भी फील्ड में हो अगर आप किसी भी फील्ड का बाप बनना चाहते हैं तो माइंड सेट एक ऐसी कुझी है जो ना केवल सफलता की कुजी खोलती है बलकि सही दिशाप्रदान भी प्रदान करती है जिसमें आगे चलकर आपको पैसा दौलत शोहरत मानसमान मिलता है तो दोस्तों सफलता डिपेंड करती हमारी मानसिक्ता के उपर तो यह थी आज की बुक समरी माइंड सेट बुक के उपर मिलते हैं आपसे ऐसी शांदार बुक समरी के साथ तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए जय हिंद जय भारत